ਕਾਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਇੱਕ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੀ ਬਾਈਕ ਸਵਾਰ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਦੇ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮੀ ਤੇ ਆਰੋਪ ਲਗਾਉਂਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੈਲਮਟ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰ ਰੂਪ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਦੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਕਰਨ ਤੇ ਹੀ ਰੈਸ਼ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਤਹਿਤ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ CCTV ਵੀਡੀਓ ਵਿਖਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮੀ ਹਾਦਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈਲਮੇਟ ਨਾਲ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ News18 ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ।
चंडीगढ़ के सेक्टर 26 में एक मामला सामने आया था 17 नवंबर को, जिसमें अचानक एक गाड़ी बाइक से हिट हुई थी और जो बाइक सवार था, पुलिसकर्मी था, उसने उतरते ही बाइक अ, कार सवार को बुरी तरह से हेलमेटों से मारा था। हालांकि उस टाइम CCTV Footage नहीं आई थी, तो जो अभी तक आरोप लगे हैं कि पुलिसकर्मी ने कार सवार चालक जो नौजवान था उसको बुरी तरह से हेलमेट से पीटा था और उसको काफी चोटें भी आई थी। हालांकि इस मामले में किसी भी तरह से जो पुलिसकर्मी था उस पर कोई कार्रवाई या किसी भी तरह से पुलिस की तरफ से कोई अ, नहीं की गई। उल्टा जो नौजवान था, जो कार चालक था, उसी के खिलाफ कार्रवाई करने की बात की गई, उसी के खिलाफ काफी उसको हरास किया गया। इस मामले में अब जो परिवार है वो अ, कोर्ट पहुंच चुका है। कोर्ट में एक CCTV भी दी है, जिसमें CCTV में साफ तौर पे देखा जा सकता है कि किस तरह जो पुलिसकर्मी है वो नौजवान को उतरते ही मारता नजर आ रहा है और बुरी तरह से हेलमेट मारते की पूरी CCTV सामने आई है। पेरेंट्स हमारे साथ हैं, उनकी वाइफ हमारे साथ है। सर, हालांकि मामला करीब एक महीने पुराना है, लेकिन CCTV अब सामने आई है। CCTV में देखा जा सकता है कि बुरी तरह से हेलमेट से मारपीट कर रहा है। इस मामले में पुलिस ने क्या कार्रवाई की?
सर, पुलिस ने मौके पे ही पहुंचकर दोनों को वहाँ मेडिकल के लिए लेके गए सेक्टर 16 में, जो मुझे बताया गया बाद में। तो 16 में जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे बड़ा ये मतलब देखने में ऐसा लगा कि वो पुलिस वाले अपने कांस्टेबल का तो इलाज करा रहे हैं और बच्चों को बाहर सड़क पे बैठा रखा है बरम पे, जबकि उसकी हालत ठीक नहीं थी, वोमिटिंग उसको आ रही थी, पानी वो मांग रहा था बच्चा और उसको अकेले को बैठा रखा है। जाके मैंने उसकी जाके ट्रीटमेंट शुरू करवाई और मैंने पुलिस कंट्रोल रूम में बताया कि कैसे पुलिस जो है अगर लेके आई है ऑफिशियली ट्रीटमेंट दिलाए, पेरेंट्स को इन्फॉर्म करे कि जी आपके बच्चे को हम यहाँ लेके आए हैं, आप उसकी ट्रीटमेंट करवा सकते हैं, नहीं करवा सकते हैं, आप हमें बताइए, हम करवा लेंगे। हमें जाकर अपनी ट्रीटमेंट करवानी पड़ रही है और वो सिर्फ आपने ही कांस्टेबल को वेटेज दे रहे हैं ट्रीटमेंट करवाने के लिए। तो ये बड़ा मुझे दर्दनाक लगा और ऐसे नहीं होना चाहिए, किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए। कांस्टेबल को भी आप ट्रीटमेंट दिलाइए, वो भी एक मुलाजिम है, लेकिन एक बच्चे को भी साथ साथ उतना ही ट्रीटमेंट दिलाइए बजाय उसके कि उसको सड़क पे छोड़। और ये बात मैं सीनियर ऑफिसर्स के संज्ञान में लाया हूँ थ्रू कॉल करके, उनको बताया गया कि ऐसे ऐसे हमारे बच्चे की ट्रीटमेंट नहीं दी जा रही है। उन्होंने कहा जी हम देखते हैं, हम करते हैं, जैसा कि आप पुलिस वाले करते ही हैं। तो हमने अपने बच्चे की ट्रीटमेंट दिलाई और उसको घर लेके आए। फिर
उसके बाद कोई पुलिस ने एक्शन लिया पुलिसकर्मी के खिलाफ या लड़के के खिलाफ ही कुछ?
नहीं, पुलिस के खिलाफ तो क्या पुलिस वाले एक्शन लेंगे, वो मुझे नहीं उम्मीद कोई ऐसी कि वो उसके खिलाफ एक्शन लेंगे।
लेकिन अभी वो मामला उनके पास विचाराधीन है और हमने तो हमारी कंप्लेंट लेने में उन्होंने इतना टाइम लगा दिया, रात को डेढ़ बजे वो हमारी कंप्लेंट ले रहे हैं पुलिस वाले, जबकि एक कंप्लेंट लेने में तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी को।
बिल्कुल।
और कंप्लेंट लेके हमें रिसीविंग दे दें उसकी, वो भी नहीं ले रहे हैं, उसके लिए भी किसी से कहलवाना पड़ रहा है कि जी हमारी कंप्लेंट ले लीजिए आप।
जी।
ये तो पुलिस का आप कैसे न्याय की उम्मीद कर सकते
तो कोई इसमें मामला भी दर्ज हुआ था सर?
हाँ जी, इसमें उन्होंने पुलिस वाला ने जो है एक मामला दर्ज कर लिया है कि वो जो अब कोर्ट के विचाराधीन है, तो हमें उम्मीद है कि कोर्ट से हमें न्याय मिलेगा।
उस टाइम कोई मामला दर्ज हुआ था सर जब ये वाकया हुआ सारा? उस टाइम
उस वक्त कोई मामला दर्ज नहीं था। हमें बताया गया जी ऐसे हम कर रहे हैं जी, तफ्तीश कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, तो लेकिन हमें कुछ नहीं बताया गया। हमें तो बाद में पता लगा कि पुलिस ने उसी तारीख में एक मामला दर्ज कर लिया हुआ है।
लड़के के खिलाफ?
हाँ जी, मेरे बेटे के खिलाफ।
ओके।
तो मतलब जब हमें पता लगा मामला कोर्ट में है, फिर हमने कोर्ट को अप्रोच करा कि ऐसे ऐसे है, तो फिर जाके मैंने खुद ही वहाँ एरिया चेक करा, वहां पर पाया कि एक CCTV कैम, जो काम पुलिस को करना चाहिए था वो बीइंग ए फादर मैं कर रहा था, जानने के लिए, देखने के लिए कि क्या हुआ है। ये मैंने अपने बेटे की बात नहीं मानी, मैंने देखा कि क्या हुआ है, अगर कहीं कैमरे में कुछ रिकॉर्ड है तो वहां पाया गया, एक कैमरा मिला वहां पर, उसमें पाया गया कि कैसे पुलिस वाला गिरने के बाद हेलमेट सिर से उतार कर उसको एज ए टूल इस्तेमाल कर कर बच्चे को बेरहमी से मार रहा है।
बिल्कुल।
और शुक्र है कि कुछ ऐसा नहीं हुआ, नहीं तो कुछ भी हो सकता है।
बिल्कुल।
हेलमेट तो कहीं अगर सिर पे लग जाए, कुछ चोट लग जाए, कुछ हो जाए, वो बाद की बातें होती, लेकिन ये अधिकार उसको किसने दे दिया कि तू उतर के उसको मारना शुरू कर दे।
बिल्कुल। सर, बड़ी हैरानी की बात है मैम, अगर जैसे सर ने बताया कि पुलिस वाले पर कोई कार्रवाई नहीं, लेकिन जो बेटे हैं आपके उसको मारा भी गया और उस पर मामला भी दर्ज किया गया।
ये बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक है। बीइंग ए मदर आज भी मुझे ये बात सुनकर मैं आज आंखों में आंसू आ रहे हैं, क्योंकि उस टाइम पे बेटे की हालत देखने वाली थी, वो घर आया तो ही वॉज लिटरली शॉक्ड। उस वक्त उसको मतलब बता रहा था कि तो मम्मा मैं मेडिकल के लिए भी गया हूँ सोलह के हॉस्पिटल में, तो वहां पर मुझे बाहर कर दिया गया, इवन डॉक्टर्स भी मुझे अटेंड नहीं कर रहे थे।
बिल्कुल। तो किस तरह से देखते हैं कि पुलिस जिस तरह से उसके एलिगेशन लगे हैं पुलिस वालों पर, एज अ पेरेंट आप किस तरह से देखते हैं?
तो as a parent it's really disappointing, very disappointing.
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल आपने ही सारा कुछ किया, बिल्कुल इमोशनली, क्योंकि बच्चा जो होता है, जैसे आपने बताया कि बाहर बैठा हुआ था, कोई इलाज नहीं करवा रहा था, ये सारी चीजों को लेकर आप अधिकारियों से मिले, आपने बातचीत की?
जी, अधिकारियों को कंप्लेंट दी है, वो भी इन्हीं के पास विचाराधीन है कंसर्न पुलिस स्टेशन में। अब देखिए क्या है, उम्मीद है, हम उम्मीद करते हैं कि न्याय मिलेगा और सीनियर ऑफिसर्स को संज्ञान लेंगे इस बात का, लेंगे।
जी। और बिल्कुल, और ये भी सामने आया था कि गाड़ी भी आप ही की बंद कर दी गई थी, उनकी गाड़ी वगैरह कुछ नहीं?
जी, गाड़ी ले गए, वो भी हमने कोर्ट के माध्यम से ही गाड़ी को छुड़वाया है।
अच्छा,
तो उन्होंने अपनी नो ऑब्जेक्शन देने के बाद ही हम वहां से गाड़ी वापस ली है हमने।
पुलिसकर्मी की गाड़ी भी, बाइक वगैरह भी रखी गई थी?
तो वो गाड़ी उसने पुलिस वाले को तो मोटरसाइकिल वो ले गए, I don't know अब उन्होंने उसका रखा नहीं रखा, वो चला रहा है क्या है, हमें कुछ नहीं बताया गया कि जी ना ही कोई पुलिस की वहां पर मैकेनिकल एग्जामिनेशन कराया गया, ना फोटोग्राफी कराई गई, कुछ नहीं करवाया गया।
जी बिल्कुल। मैम, आप क्या चाहते हैं, आपके न्याय मिलना चाहिए?
न्याय तो जरूर मिलना चाहिए, क्योंकि जिस फोर्स में वो एज ए कांस्टेबल पुलिस में वो काम कर रहा है तो नेचुरली होता है कि एक रिस्पॉन्सिबल वो बॉडी में काम कर रहे हैं, तो एक आम जनता क्या करेगी?
बिल्कुल
जिस तरह से उसने बिहेव किया वो तो बहुत गलत था।
बिल्कुल
बच्चा है उतरा वो स्पेशली कि अंकल गिर गए हैं तो मैं उसकी हेल्प करूं या कुछ कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ गई, नहीं, वो उतर के हेलमेट उठाया, उसने मारना शुरू कर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल।
आई मीन,
चोटें वगैरह बिल्कुल देखिए आपने चोटें आई थी।
अब वो तो अब उसकी हाइट अच्छी है तो उसने अपने हाथों से अपना बचाव किया जो भी है, अदरवाइज वो हेलमेट अगर उसके सिर पे लगता तो मे भी कोई बड़ी इंजरी हो जाती, उसके बाद हम क्या करते।
बिल्कुल, प्रॉब्लम हो जाए।
आज तो ठीक है तो चलो हम बात कर सकते हैं ऐसे।
बिल्कुल, बहुत सारी चीजें हैं और लेकिन बड़ा एक सवालिया निशान है कि आखिर अगर पुलिसकर्मी है तो उस पर क्यों नहीं कार्रवाई या उससे क्यों नहीं पूछताछ की गई। एक बहुत सारा सवाल उठते हैं। हालांकि पेरेंट्स ने ही पूरा जाकर वहां पर एग्जामिन किया, CCTV Footage जो सामने थी वो निकलवाई, कोर्ट में उसको दिया। अब जाकर इसमें कोर्ट ने हालांकि संज्ञान लिया है, अब इसमें पूरी जो है वो कार्रवाई करने की भी बात की गई है, लेकिन सवालिया निशान यहां पर जरूर है कि पुलिस पर क्यों कार्रवाई नहीं की जाती। अगर कोई गलती हुई है तो दोनों साइड से देनी, देखना चाहिए, दोनों साइड की कंप्लेंट लेनी चाहिए और ये कानून भी कहता है। अब देखना होगा इस पूरे मामले में सीनियर अधिकारी किस तरह की कार्रवाई करते हैं। चंडीगढ़ से कैमरामैन विनोद कुमार के साथ मनोज राठी, News18 Punjab.